हेलो फ्रेंड्स, आज दोस्तों हम एक पोएम पढ़ेंगे जिसका नाम है the heart of the tree, जिसे लिखा था हेनरी कैलर बर्ने ने। दोस्तों इसे उन्होंने 1912 में लिखा था, पर आज भी यह 100 साल बाद यह पोएम बेस्टेस्ट पोएम माना जाता है और इसमें सिर्फ तीन स्टैंजा हैं। और यह जो पोएम है दोस्तों, इसमें पोएट ने बस यह दिखाने की कोशिश की है कि पेड़ कितने इम्पोर्टेंट होते हैं और ये आपके लिए कितना कुछ करते हैं। आपको बस इन्हें क्या करना है, इसके उगाना है, ग्रो करना है। तो आइए दोस्तों हम पहला स्टैंजा पढ़ते हैं। फर्स्ट स्टैंजा में पोएट कहते हैं, what does he plant who plant a tree? He plants a friend of sun and sky. इन लाइनों में दोस्तों पोइट कहना चाहते हैं कि जिसने पेड़ उगाया उसने क्या उगाया? उसने सिर्फ एक पेड़ नहीं उगाया है, उसने फ्रेंड उगाया है सन और स्काई का। अब दोस्तों सूरज और आसमान का पेड़ कैसे दोस्त हुआ? तो पेड़ पहले ज़मीन पे होता है, पर वो ऊपर ऐसे बढ़ता है मानो वो सूरज और आकाश को मिलने जा रहा हो, उसका दोस्त हो और वो उसके करीब जा रहा हो उससे बात करने को। ऐसा प्रतीत होता है जब पेड़ बढ़ता है। तो पोएट इमेजिनेशन से कहता है कि तुमने सिर्फ एक पेड़ नहीं उगाया है, तुमने सन और स्काई का दोस्त भी उगाया है जो कि उसके पास आ रहा है उससे बात करने को। He plants the flag of breezes free, the staff staff of beauty towering high. इन लाइनों में पोइट कह रहे हैं दोस्तों कि वो जो प्लांट आपने उगाया है ना, वो एक फ्लैग की तरह आपको दिखेगा, उसे देखिए। और ब्रीजेस मतलब होता है लहराना, और वो जो फ्लैग जैसे हवा आती तो कैसे लहराता है, वैसे वो पेड़ भी लहराएगा। जब वो बड़ा हो जाएगा तो वो पेड़ लहराएगा खूबसूरती से, ऐसा लगेगा मानो झंडा फहरा रहा हो। और उसके बाद आगे कहते हैं पोएट कि वो जो ब्यूटी है ना पेड़ की, वो आपको दिखेगी और वो ऊपर जाती रहेगी, और वो ब्यूटी ऐसा लगेगा मानो आसमान से आ रही हो। He plant a home to heaven adying for song and mother crown of bird. इन लाइनों में पोएट कहते हैं दोस्तों कि आप सिर्फ एक पेड़ नहीं बना रहे, आप एक हेवन बना रहे हैं उन पक्षियों के लिए। वो पक्षी भी आपको कुछ ना कुछ गिफ्ट देंगे क्योंकि आपने उनका घर बनाया है उन आपने वो पेड़ उगाया है जिसमें उन्होंने घर बनाया है और उन्हें जन्नत का एहसास दिया है कि वो भी इस जगह पे रह सकते हैं। वो भी आपके लिए कुछ करेंगे, वो गाना गाएंगे आपके लिए। जब वो चिड़िया चहचहाएगी तो आपको लगेगा जैसे कि वो आपको गाना गाकर सुना रही है। इतना मधुर वो चहचहाएगी वो चिड़िया जिसका घर आपने पेड़ उगाकर बनाया है। In hushed and happy twilight heard the tremble of heaven, heaven's harmony. These things he plant who plant a tree. Last की लाइनों में पोएट कहते हैं दोस्तों, स्टैंजा वन की लास्ट की लाइनों में पोएट कहते हैं कि आपको जो वो चहचहाने की चिड़ियों की आवाज़ आ रही है ना, वो जो सॉन्ग वो सुना रही है, वो आपको भी हेवन में ले जाएगा और वो आपको यह ट्रिब्यूट कर रही है कि आप भी यह महसूस करें कि आप भी जन्नत में हैं और आपको ऐसा लगेगा मानो कि आप उसके लिए बहुत कुछ किए हैं क्योंकि आपने एक प्लांट उगाया है और वो ये सब पाएगा जो भी पेड़ लगाएगा। यह पोइट कहना चाहते हैं दोस्तों। स्टैंजा वन में पोइट बेसिकली यह कहते हैं दोस्तों कि जो भी व्यक्ति पेड़ लगाएगा, जो भी व्यक्ति पेड़ को उगाएगा, वो बहुत सी चीज़ें पाएगा। जैसे कि वो सन और स्काई का दोस्त भी बनाएगा, फ्लैग जैसा वो पेड़ भी पाएगा, चिड़ियों की चहचहाने की आवाज़ भी सुनेगा क्योंकि चिड़िया उसे शुक्रिया कह रही होंगी क्योंकि उसने उस चिड़ियों के घर को बनाने के लिए उसे एक पेड़ दिया, इसका शुक्रिया चिड़िया करेंगी और उस गाने को सुनकर वो व्यक्ति हेवन में रहेगा, हमेशा खुश रहेगा, हमेशा खुशनुमा माहौल होगा उसके इर्द गिर्द जो भी यह पेड़ लगाएगा। तो आइए दोस्तों, अब हम नेक्स्ट स्टैंजा को पढ़ते हैं और देखते हैं कि पोएट नेक्स्ट स्टैंजा में क्या कह रहे हैं। दोस्तों इसमें आपको तीन स्टैंजा वाली पोएम है, मैं पहले बता चुका हूँ। और अब हम जो दोस्तों फर्स्ट स्टैंजा को कंप्लीट करके अब हम सेकेंड स्टैंजा की ओर बढ़ रहे हैं और अब हम देखेंगे कि पोएट आखिर सेकेंड स्टैंजा में क्या कहते हैं, उसके बाद हम थर्ड स्टैंजा देखेंगे। तो आइए दोस्तों सेकेंड स्टैंजा की शुरुआत करते हैं। What does he plant who plant a tree? He plant cool shaded and tender rain. Second stanza की शुरुआत की दो लाइनों में पोइट कहते हैं दोस्तों कि फिर से वो क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि क्या लगाएगा वो जो एक पेड़ लगाएगा, क्या पाएगा वो जो एक पेड़ लगाएगा। तो वो जवाब देते हैं कि वो पाएगा ठंडी छाँव। क्योंकि देखिए दोस्तों, जब आप पेड़ लगाइएगा तो आप उसके नीचे सेंटर ली, शेल्टर लीजिएगा तो आपको छाँव मिलेगी धूप में भी। जैसा कि आप पिक्चर में देख सकते हैं एक व्यक्ति कैसे शेल्टर में से कूल शेड ले रहा है और ये पेड़ आपकी जो वर्षा है उसको लाएँगी, जिससे आपको कभी पानी की भी कमी नहीं होगी क्योंकि आपके घर में वर्षा होगी। उसके बाद आगे पोएट कहते हैं and seed and bud of day to be and years that fade and flush again. तो आपने अगर एक पेड़ लगा दिया ना तो उसमें जो फल उगेंगे उससे सीड आएँगे और वो सीड जो है वो अपने आप कहीं चला जाएगा वहीं पे इर्द गिर्द और वो उगने लगेगा बुड की तरह, छोटे छोटे फिर कली उगेंगे और फिर वो पेड़ बन जाएगा। तो जो आपने एक पेड़ लगाया ना उससे कई सालों बाद कई सारे पेड़ वो खुद ब खुद लगाने लगेगा, लेकिन श्रेय इसका किसको जाएगा? आपको जाएगा। इसके बाद पोएट कहते हैं he plants the glory of the plain, he plants the forest heritage. आपने एक प्लांट उगाया जो कि आपको शीतलता दिया, काफ़ी चीज़ें बनाई और पूरी जहाँ को खूबसूरत बनाया। अब वही पेड़ धीरे धीरे इतना पेड़ उगा दिया कि वो जंगल हो गया है और वो जंगल जो उसके सीड से जो का सारे पेड़ उगे वो हेरिटेज बना एक, वो किसका बदौलत बना है? आपकी बदौलत, क्योंकि आपने एक पेड़ लगाया उसी से यह पेड़ उगा है। उसके बाद लास्ट की लाइनों में पोएट कहते हैं दोस्तों, the harvest of a coming age, the joy that unborn eye shall see, these things he plant who plant a tree. इसके बाद वो कहते हैं दोस्तों कि जो पेड़ आपने लगाया था आने वाले टाइम में वो काफ़ी सारा हार्वेस्टिंग होके और एक काफ़ी बड़ा जंगल बन जाएगा और आपको काफ़ी ज़्यादा फल देगा और आपको काफ़ी ज़्यादा इससे बेनिफिट्स होंगे। और जो अनबॉर्न आइज़ है यानी कि आपके जो आगे आने वाली पीढ़ियाँ हैं उन्हें भी यह खुशी देगा, क्योंकि यह पेड़ नहीं मरेगा और अगर मरेगा तो और भी खूब सारे पेड़ उगा कर जाएगा, जिससे आपके आने वाले जो अनबॉर्न आइज यानी आपके बच्चे जो हैं उनकी आँखें भी इस चीज़ को देखेगी और याद करेगी कि वो आपने कितना अच्छा करके गया है उनके लिए, कितना अच्छा पेड़ उगा कर गए हैं। इसके बाद दोस्तों हम नेक्स्ट स्टैंजा में आ गए हैं और अब थर्ड स्टैंजा की शुरुआत करते हैं। स्टैंजा टू के बाद थर्ड स्टैंजा में आते हैं तो पोइट कहते हैं what does he plant who plant a tree, he plant in a sap and leaf and अब दोस्तों थर्ड स्टैंजा यानी कि लास्ट स्टैंजा में पोएट पहले दो लाइनों में कहते हैं कि क्या पाएगा वो जो एक पेड़ उगाएगा। फिर से वही क्वेश्चंस, और वो कहते हैं कि वो पाएगा, जो पेड़ लगाएगा वो पाएगा स्लैप। सैप मतलब होता है दोस्तों पौधे का रस, यानी कुछ पौधे होते हैं जो रस देते हैं, जैसे कि कतारी हो गया, शुगर कैंस दोस्तों। लीफ पाएगा, पत्ते पाएगा, पत्तों भी काफ़ी यूज आते हैं दोस्तों, और वुड पाएगा यानी लकड़ी पाएगा। In a love of home and loyalty and far cast thought of civil civis. इसके बाद दोस्तों पोएट कहते हैं कि जो पेड़ लगाएगा ना वही सच्चा प्यार करता अपने घर को, यानी कि दुनिया जो जिस पे आप आए हैं वो लॉयल यानी कि सच्चा प्यार वही करता है अपने इस धरती नुमा घर को, क्योंकि वह एक पेड़ उगाया है। वो ब्लेसिंग्स भी पाएगा अपने नाइबरहुड यानी पड़ोसियों से, क्योंकि वो पड़ोसी भी तो उसकी छाँव लेंगे, उससे लकड़ी लेंगे, उससे पत्ते लेंगे, उसका रस पिएंगे। उस, उस पेड़ से उन पड़ोसियों को भी लाभ मिलेगा जो कि पेड़ आप लगाएंगे, और उनकी ब्लेसिंग्स, उनके आशीर्वाद भी आपको मिलेंगे। Who in the hollow of his hand holds all the growth of all our land. जो भी व्यक्ति पेड़ लगाएगा दोस्तों, वो सिर्फ पेड़ नहीं लगाएगा, वो अपने जो हैंड से जो पेड़ लगाएगा वो अपने लैंड को एक ग्रोथ देगा, यानी कि अपने जो इर्द गिर्द जितना भी धरती है उसे एक नया स्वरूप देगा और उसे हरा भरा बनाएगा। A nation growth from sea to sea string in his heart who plant a tree. Nation जो है उसके जो हार्ट में है ना, वो, वो पेड़ उगेगा, वो जो पेड़ है वो उसके दिल में रहेगा सदैव, क्योंकि वो उस पेड़ से काफ़ी चीज़ें पाएगा। और यहीं पे यह पोएम ख़त्म होती है दोस्तों। आप एक पेड़ लगाएंगे कि नहीं, हमें कमेंट सेक्शन में बताइए। Thank you दोस्तों।